नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Oppo F15 mobile में आप Factory Reset kaise kar सकते हैं अपने मोबाइल में। तो यहाँ पे दो तरह के रीसेट होते हैं, Hard Reset और Factory Reset. तो यहाँ पे मैं सेटिंग से रीसेट करना बताने वाली हूँ अपने फ़ोन को। तो यहाँ पे नॉर्मली आप इस टाइप से सेटिंग से रीसेट कर सकते हैं। तो सेटिंग में से रीसेट करने से पहले आपको एक चीज़ का ध्यान रख लेना है कि आपका गूगल आईडी जो है लॉगिन तो नहीं है। अगर आपने कहीं लॉगिन वगैरह कर रखा है तो उसको रिमूव कर लेंगे, अदरवाइज़ यहाँ पे लॉक लगने का डर भी होता है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके फ़ोन में लॉक ना लगे गूगल गूगल बाईपास वगैरह, तो इसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, चैनल विजिट करके देख लीजिएगा। और यहाँ पे इससे पहले आपको एक काम कर लेना है कि अगर गूगल लॉगिन है, गूगल आईडी वगैरह, तो उस पर आप क्लिक करके उसको यहाँ से रिमूव कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे जाना है एडिशनल सेटिंग पे। एडिशनल सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे बैकअप एंड रीसेट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको इरेज ऑल डेटा पे क्लिक करना है। और यहाँ पे ये जो थर्ड नंबर पे है इरेज ऑल डेटा, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से इरेज डेटा पे क्लिक करके दोबारा से इरेज कर देंगे। तो यहाँ पे आपका फ़ोन रीस्टार्ट होगा अपने आप, आ, मतलब दो तीन मिनट तो लग ही जाएंगे एटलीस्ट। तो यहाँ पे आप वेट कर लेंगे, कोई सा भी बटन आपको छेड़ना नहीं है, आप वेट कर लेंगे। तो इस टाइप से तो यहाँ पे आप रीसेट कर सकते हैं प्रॉपर तरीके से। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। और अगर आपको फ़ोन स्टार्ट नहीं करना आता है प्रॉपर तरीके से, ताकि उसमें ब्लोटवेयर और ऐड वगैरह ना आए, तो आप मेरी दूसरी वीडियो देख लीजिएगा कि how to start phone, how to start new phone. तो उस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। और कोई प्रॉब्लम होती है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। तो चलिए गाइज, मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।